सीजन की शुरुआत हुई एक एक्सीडेंट को दिखाने से, जहां एक लड़का बच्चे को बचा रहा था, पर जैसे एक ट्रक से टकराया मौके पर ही उसकी मौत हो गई। अब यही एक लड़का दिखाया गया जिसका नाम Yusuke था और यही कहानी का मेन कैरेक्टर है। वो मरने वाले लड़के के पास आया तो पता चला कि जो मर गया है वो भी Yusuke ही है और ये जो Yusuke अभी आया था ये आत्मा वाले रूप में है। अब इतनी ही देर में यहाँ Yusuke की दोस्त आई। उसे जब एम्बुलेंस में ले जाया जा रहा था तो वह रो रो कर उसे आवाजें लगाने लगती है। ये देखकर Yusuke उसे कहता है मैं यहाँ तुम्हारे पीछे हूँ, पर क्योंकि वो आत्मा वाले रूप में था तो उसकी दोस्त ना तो उसे सुन सकती थी और ना ही देख सकती। और अब हमें Yusuke के मरने से पहले का कुछ वक्त दिखाया जाता है। पता चला कि वो काफी ताकतवर लड़ाका लेकिन दिल का काफी अच्छा इंसान था, पर उसकी दोस्त हमेशा उसे लड़ाई से दूर रखती थी। स्कूल में Yusuke देखता है कि कुछ लड़के एक दूसरे लड़के को बुली तंग कर रहे हैं, पर Yusuke उन लड़कों से लड़ता है उसकी मदद करने के लिए। इतनी ही देर में यहाँ टीचर आ गया। वो Yusuke को उनसे लड़ता हुआ देखकर ये समझ लेते हैं कि Yusuke उन्हें परेशान कर रहा है। वो उसे डांटते हैं तो Yusuke बिना कुछ कहे वहाँ से चला जाता है। बाहर जब वो आया तो एक फाइटर लड़का अपने कुछ दोस्तों के साथ सामने आ जाता है, क्योंकि वो और उसके साथी Yusuke से लड़ना चाहते थे। फाइटर लड़के की हमेशा से ख्वाहिश थी कि वो Yusuke से लड़ाई में जीत जाए, पर आज भी Yusuke उनसे लड़कर सबको काफी मारता है, उन पर भारी पड़ के खूब धुलाई करके वहाँ से भगा देता है। एक सुराख में से उड़ने वाला कीड़ा बाहर आया जो ट्रक ड्राइवर की नाक में घुस जाता है। ऐसा होते ड्राइवर एकदम बदल गया, उसने अपना कंट्रोल खो दिया, इसीलिए वो ट्रक काफी स्पीड में चलाने लगता है। ये वही ट्रक था जिसे टकराने से Yusuke की मौत हुई, क्योंकि तेज स्पीड की वजह से ट्रक एक बच्चे से टकराने वाला था, पर Yusuke उसे बचाते हुए खुद मारा गया। बताया जाता है कि ये कहानी इंसानों और डीमंस शैतानों की दुनिया के बारे में है। काफी सालों पहले इंसानों और डीमंस की दुनिया एक दूसरे से जुड़ी हुई थी। अगर कोई इंसान उस दुनिया में जाता तो योकाई डीमन इंसानों पर हमला करके उन्हें मार दिया करती थी। योकाई असल में वो डीमंस होते हैं जिनके पास खास ताकतें होती हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि कभी-कभी इंसानी दुनिया में भी डीमंस आ जाया करते थे और बुरी तरह इंसानों से लड़ने लगते थे। ये देखकर तीसरी दुनिया यानी कि आत्माओं की दुनिया ने दोनों दुनियाओं को अलग करने का फैसला किया। उन्होंने दोनों दुनियाओं के बीच एक बॉर्डर बना दिया जिससे वो अलग अलग हो गई। लेकिन फिर भी कभी कभी डीमंस इंसानों की दुनिया में आ जाते हैं, जैसे कि वो उड़ने वाला कीड़ा, वो भी डीमंस की दुनिया से ही आया था। Yusuke जो आत्मा के रूप में था उससे मिलने मौत की परी आती है। वो उसे कहती है कि मैं तुम्हें आत्माओं की दुनिया में ले जाने आई हूँ, जिसके बाद वो Yusuke को एक कश्ती में बैठाकर आत्माओं की दुनिया में ले जाती है, जहाँ जाकर ये लोग आत्माओं की दुनिया के हेड से मिलते हैं, जो Yusuke को देखकर एक ऑफर देता है कि मैं तुम्हें दोबारा जिंदा कर देता हूँ, पर इसके बदले तुम्हें आत्माओं की दुनिया का detective बनना पड़ेगा। तुम्हारा काम डीमंस की दुनिया से इंसानों की दुनिया में आने वाले डीमंस को पकड़ना होगा और ये पता लगवाना होगा कि डीमंस इंसानों की दुनिया में क्यों आए हैं। पर इस पे Yusuke साफ साफ मना कर देता है। तब मौत की परी उसे मनाने लगती है। एक कसीनो का मालिक दिखाया गया जो एक काफी अमीर आदमी से वही सुराग खरीदता है जिसके अंदर से उड़ने वाला कीड़ा निकला था। Yusuke की आत्मा अपने घर आई, जहाँ उसने देखा कि मेरी मौत की वजह से मॉम और दोस्त काफी दुखी है, वो रो रही है। उसे बुरा लगा, इसलिए वो आत्माओं की दुनिया के हेड की ऑफर मानने के लिए राजी हो जाता है। जिस लड़की को बुली होने से Yusuke ने बचाया था उसे वो शैतान लड़के फिर से परेशान करने लगते हैं, पर तभी एक डीमन कीड़ा उसके कान में चला जाता है, जिससे वो लड़का भी डीमन बनकर अपना कंट्रोल खो बैठता है। वो उन लड़कों से लड़ने लगा, बुरी तरह मारने लगता है। तब उसका खात्मा करने के लिए बाकी लड़के हर तरफ पेट्रोल छिड़क देते हैं, पर वो डीमन लड़का पहले सबको मारता है, फिर वहाँ पेट्रोल पर आग लगा देता है, जिससे आग फैलती फैलती Yusuke के घर को भी लग जाती है। अब अगर Yusuke को दोबारा जिंदा होना था तो उसे अपनी लाश को जलने से बचाना था, जो चीज इस वक्त नामुमकिन थी। इसीलिए वो आत्माओं के हेड को कहता है कि मैं तुम्हारी हर बात मानूंगा, लेकिन अभी मेरी मदद करो, मुझे इन मुश्किल हालात से बाहर निकालो। जिस पर हेड Yusuke की बात मानकर उसे फिर से जिंदा कर देता है। उसे दोबारा जिंदा देखकर Yusuke की मोम काफी खुश हो जाती है, लेकिन वो यहाँ से भाग गया क्योंकि उसे डीमन लड़के को रोकना था, डीमन को उसके अंदर से बाहर निकालना था जो अभी तक लड़के के जिस्म में ही था। Yusuke जैसे उसके पास पहुंचा तो वो उस पर भी हमला करने लगता है। Yusuke देखता है कि लड़के के अंदर वो डीमन कीड़ा घूम रहा है, जिससे वो लड़का बहुत बदसूरत लग रहा था। कीड़े को बाहर निकालने के लिए Yusuke को अपनी आत्मा वाली ताकत को इस्तेमाल करना था, लेकिन वो उसे करने ही नहीं आ रही थी। फिर भी जैसे तैसे कोशिश करके Yusuke अपनी ताकत को हाथ में लेकर आता है और उस पावर वाले हाथ से डीमन लड़के के मुंह पर जोरदार मुक्का मारता है, जिससे डीमन कीड़ा उसके अंदर से निकल जाता है। अगली सुबह Yusuke अपने घर गया। उसे फिर से जिंदा देखकर मॉम और दोस्त काफी खुश हो जाती है। आत्माओं की दुनिया में हेड मौत की परी को बताता है कि अब Yusuke को और भी खतरनाक यानी सभी योकाई डीमन से लड़ना होगा। ये कहकर वो तीन कीमती चीजें दिखाता है जिन्हें किसी न किसी मकसद की वजह से योकाई डीमंस हासिल करना चाहती है। इन तीनों चीजों में एक था शीशा, एक चाकू और एक गोल चीज थी। अगले दिन तीन योकाई डीमंस बाकी डीमंस को मारकर आगे बढ़ते हैं क्योंकि वो कैसे भी करके वो तीनों चीजें हासिल करना चाहती हैं। एक पार्क में बहुत सारे बच्चे खेल रहे थे। बेंच पर एक योकाई डीमन भी बैठा हुआ था जो अभी इंसानी रूप में था और उसने हाथ में वही गोल चीज पकड़ी हुई थी जिसे हमने डीमंस की दुनिया में भी देखा था, क्योंकि ये योकाई गोल चीज को वहाँ से हासिल कर चुका था। ये गोल चीज हिलने लगी, जिसके साथ ही वहाँ तेज हवा का झोंका आया और सारे बच्चे बेहोश हो जाते हैं। ये समझने में देर नहीं लगती कि ये हवा का झोंका उसी योकाई ने गोल चीज की मदद से किया था। Yusuke आत्माओं की दुनिया में अपनी आत्मा वाली ताकत को इस्तेमाल करना सीख रहा था। उसे अपनी ताकत की गन से शूट करना कैसे भी सीखना था ताकि योकाई डीमंस को हरा सके, लेकिन हर बार वो नाकाम ही हो रहा था। Yusuke हॉस्पिटल में आया जहां उन्हें सारे बेहोश बच्चों को लाया गया था। मौत की परी उसे बताती है कि ये योकाई डीमन ने किया है जिसके हाथ में वो गोल चीज थी। उसने गोल चीज की मदद से सभी बच्चों की आत्माओं को अपनी तरफ खींच लिया है क्योंकि वो सभी बच्चों की आत्माओं को खाना चाहता है। और अब इन बच्चों को उस योकाई से बचाने का बस एक ही रास्ता है और वो ये है कि तुम उस योकाई डीमन से लड़ाई करोगे और उससे वो गोल चीज छीन लोगे। इसी हॉस्पिटल में Yusuke उस फाइटर लड़के से भी मिलता है, साथ ही उस बच्चे से भी जिसे उसने एक्सीडेंट होने से बचाया था। बच्चा उसे बताता है कि मेरे घर के सामने पार्क में और भी कई सारे बच्चे बेहोश पड़े हैं। Yusuke जब उस पार्क में गया तो सच में बच्चे बेहोशी की हालत में जमीन पर हर जगह फैले हुए थे। तभी उसे वो युकाई डीमन भी दिख जाता है जिसके हाथ में गोल चीज थी। Yusuke उसका पीछा करते करते एक पार्किंग एरिया में आ गया, जहाँ वो डीमन इंसानी रूप से युकाई डीमन वाले रूप में आ जाता है, जो बहुत बड़ा खतरनाक राक्षस लग रहा था। और अब वो Yusuke पर हमला कर देता है। वो भी कूद कूद कर डीमन का सामना करने की कोशिश करने लगा, आत्मा गन इस्तेमाल करने की कोशिश करता है, लेकिन Yusuke अभी भी ऐसा नहीं कर पाता। इनकी लड़ाई चल रही थी, जबकि कुछ दूर एक और लाल बालों वाला युकाई डीमन खड़ा होकर ये सब देख रहा था। इसके पास वो खास शीशा था जिसे भी हमने आत्माओं की दुनिया में देखा था। वो डीमन Yusuke को मारते हुए हवा में उठा देता है, जिस दौरान ही यहाँ वो बच्चा आ गया। युकाई डीमन को कहता है कि प्लीज मेरे भाई को छोड़ दो। बच्चे को देखकर युकाई डीमन फिर से गोल चीज का इस्तेमाल करने लगा और उसकी मदद से बच्चे की आत्मा को अपनी तरफ खींचने लगा। इससे पहले उस बच्चे की आत्मा को भी निगल जाता, ठीक वक्त पर Yusuke कूद कर उसके ऊपर आ गया और अब वो अपनी आत्मा गन से उसके मुंह में शूट कर देता है, जिससे वो डीमन दूर जाकर गिरा और यही उसका खात्मा हो जाता है। डीमन के मरते ही गोल चीज में से सभी बच्चों की आत्माएं निकलकर आजाद हो जाती हैं, जिस वजह से बेहोश हुए सारे बच्चों को होश आ जाती है। और वो अमीर आदमी दिखाया गया जिसने कसीनो के मालिक को वो सुराग बेचा था जिसके अंदर से कीड़ा निकला था। उस वक्त सुराग के बदले में कसीनो के मालिक ने अमीर आदमी को एक डीमन लड़की दी थी, जिसे अमीर आदमी ने पिंजरे में बंद करके रखा हुआ था। ये जब भी रोया करती थी, इसका एक आंसू बर्फ जैसे कीमती मार्बल में बदल जाया करता था। अमीर आदमी को लालच था, वो सोच रहा था कि मैं ये कीमती मार्बल बेचकर और भी अमीर बन जाऊंगा। वो यहाँ डीमन लड़की को मारता है, जिससे वो रोती है और उसका आंसू कीमती मार्बल बन जाता है। तब उसे लेकर अमीर आदमी बेचने के लिए वहाँ से चला जाता है। अब हमें एक और डीमन दिखाया गया जिसके पास कई सारे वही कीमती मार्बल्स थे, क्योंकि वो डीमन लड़की इस वाले डीमन की बहन थी, लेकिन अभी दोनों बहन भाई एक दूसरे से बिछड़े हुए थे। इस वाले डीमन के पास वो कीमती चाकू भी था जो भी हमने आत्माओं की दुनिया में देखा था। वो यहाँ उस चाकू से अपने माथे पर कट लगा लेता है। Yusuke लाल बालों वाले योकाई डीमन का पीछा करने लगा, जो हॉस्पिटल में जाकर एक औरत से मिलता है। योकाई डीमन को पता चल गया था कि Yusuke मेरा पीछा कर रहा है, इसलिए वो खुद ही आकर Yusuke से मिला और उसे अपने बारे में बताने लगता है कि सत्रह साल पहले मुझ पर किसी ने हमला कर दिया था, मैं जख्मी था और मरना नहीं चाहता था, इसलिए मैं इंसानी दुनिया में आकर एक औरत के पेट में चला गया। औरत का बच्चा पैदा होने की बजाय मैं पैदा हुआ था। मैंने सोचा था कि काफी सालों के बाद जब मैं बड़ा हो जाऊंगा, मुझे मेरी ताकतें वापस मिल जाएंगी, तो मैं यहाँ से वापस चला जाऊंगा। पर क्योंकि जिस औरत के पेट से मैं पैदा हुआ वो मेरी माँ है, तो उनसे मैं काफी प्यार करने लगा। मेरी मॉम के पास सिर्फ कुछ दिन का ही टाइम है, फिर वो मर जाएंगी, इसलिए मैं वो खास शीशा इस्तेमाल करना चाहता हूँ, क्योंकि पूरे चांद की रात को शीशे में बहुत ताकतें आ जाती हैं और उस रात जो कुछ भी मांगा जाए शीशा उसे देता है। आगे वो कहता है कि मैं उस रात को शीशे से अपनी मोम की जिंदगी मांगूंगा। तभी यहाँ Yusuke के पास मौत की परी आई, कहती है कि शीशा अगर मांगने पर कुछ देता है तो बदले में कुछ लेता भी है, हो सकता है कि वो उसकी मोम की जिंदगी के बदले उसकी जान ले ले। ये सुनकर Yusuke वहाँ से भागा ताकि वो लाल बालों वाले उस युकाई डीमन को बचा सके। लाल बालों वाला युकाई डीमन जैसे शीशे से अपनी माँ की जिंदगी मांगता है तो तभी यहाँ उसके अंदर से काफी सारी लहरें निकल कर आस-पास काफी बड़ी एनर्जी को फैला देती है, जिसके अंदर युकाई डीमन कूद पड़ता है। उसे देखकर Yusuke भी चला गया। वो युकाई डीमन को रोकने की कोशिश करता है पर शीशे ने उसकी बात पूरी कर दी थी, यानी उसकी मॉम को जिंदगी दे दी थी। पर इससे पहले शीशा युकाई डीमन को मारता, Yusuke उसके साथ ये डील कर लेता है कि मैं तुम्हें अपनी जिंदगी देता हूँ, तुम इसे कुछ मत करो। इसलिए अब शीशा सिर्फ उसकी नहीं बल्कि दोनों की ही आधी आधी जिंदगी लेकर उन्हें एनर्जी से बाहर फेंक देता है। डीमन लड़की के भाई ने माथे पर जहाँ कट लगाया था वहाँ से एक आंख निकल कर आती है, जिसकी मदद से वो देखता है कि अमीर आदमी के लोग मेरी बहन का आंसू यानी वो मार्बल बेचने जा रहे हैं, इसलिए वो जल्दी से वहाँ जाकर अपने चाकू से आदमियों की गाड़ी के नीचे कट लगा देता है और उनसे वो आंख मार्बल ले लेता है। अमीर आदमी को आंख मार्बल के बारे में पता चल गया था कि वो डीमन लड़की के भाई ने ले ली है, इसलिए वो कसीनो के मालिक से मिलने गया, जहाँ तभी उसके पास एक और युकाई डीमन आता है जिसका नाम Toguro डीमन था। इस Toguro डीमन के ऊपर एक और Toguro डीमन बैठा हुआ था, यानी कि ये दो थी, एक जवान जबकि दूसरा बूढ़ा Toguro डीमन था, जिन्हें कसीनो का मालिक अब कोई नया काम देने वाला था। आत्माओं की हेड के कहने पर Yusuke डीमन लड़की के भाई के पास आया ताकि उससे वो कीमती चाकू वापस ले सके। यहाँ दोनों की लड़ाई होने लगती है, पर वो युकाई डीमन से फिर भी चाकू हासिल नहीं कर पाता क्योंकि युकाई डीमन ने Yusuke को लड़ाई में हरा दिया था। अमीर आदमी डीमन लड़की को कसीनो के मालिक के अड्डे पर लाया, जो जगह एक आइलैंड थी। यहाँ कसीनो का मालिक अमीर लोगों को जुआ खिलवाया करता था, तो युकाई डीमंस आपस में लड़ते थे और अमीर लोग उन पर पैसे लगाया करते थे, शर्तें लगाते थे। यहाँ Toguro एक युकाई डीमन से लड़ाई करके उसे हरा देता है। डीमन के मरते ही वहाँ खून ही खून फैल गया। अमीर आदमी का वो गार्ड जो डीमन लड़की का ख्याल रख रहा था, वो पिंजरा खोलकर उसे वहाँ से भगाने लगता है, लेकिन सामने खड़ा दूसरा इन्हें बूढ़ा Toguro उसे ऐसा करते हुए देख लेता है। वो अपने जिस्म को लंबा और नोकदार बनाकर उस आदमी पर हमला करके उसे मार देता है। ये देखकर डीमन लड़की दुखी होकर रोने लगती है। उसके कई सारे आंसुओं से वो कीमती मार्बल्स बन जाते हैं जो अमीर आदमी को मिली, जिन्हें हासिल करके वो काफी खुश हो जाता है। अमीर आदमी कसीनो के मालिक को कहता है कि अब Yusuke और इस डीमन लड़की के भाई को भी मारना है, इन्हें युकाई डीमन को। जिस पर कसीनो का हेड कहता है कि ये काम मेरे दूसरे युकाई डीमंस कर देंगे। मौत की परी Yusuke को एक मास्टर औरत के पास जाने का कहती है ताकि Yusuke उससे अपनी आत्मा ताकत को इस्तेमाल करना सीख ले। Yusuke मान गया। इनके साथ फाइटर लड़का भी जाना चाहता था, इसलिए मौत की परी दोनों को मास्टर औरत के पास ले जाती है, जिसके अगले ही दिन से मास्टर औरत Yusuke को ट्रेनिंग देना शुरू कर देती है। वो Yusuke को कहती है कि तुमने अपनी सारी ताकतों को हाथ की एक उंगली में इकट्ठा करके उसे जमीन पर लगाना, फिर उसी उंगली के सहारे बारह घंटे तक उल्टे होकर खड़े रहना है। फाइटर लड़की को वो ये कहती है कि तुमने लकड़ियों से एक पत्थर को बीच में से काटना। Yusuke सबको ये ट्रेनिंग बेकार लगती है, इसीलिए वो मास्टर की बात मानने से मना करता है। साथ ही उसके साथ लड़ने लगा था, लेकिन लड़ाई में मास्टर ही Yusuke को हरा देती है, इसलिए Yusuke को फिर से ही अपनी ट्रेनिंग पर ध्यान देना पड़ता है। जबकि फाइटर अपनी ट्रेनिंग काफी अच्छे से कर रहा था, यानी वो लकड़ियों से पत्थर को काटने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा था। लाल बालों वाला योकाई डीमन जिसका नाम कुरामा था, वो डीमन लड़के के भाई योकाई डीमन से मिलता है। वो उसे चाकू लेने आया था ताकि वो लेकर Yusuke को दे सके। कुरामा उसे कहता है कि अगर तुम मुझे वो चाकू दे दो तो मैं तुम्हारी बहन को ढूंढूंगा, पर योकाई डीमन ने ऐसा करने से साफ साफ मना कर दिया। कसीनो का मालिक साइंटिस्ट के साथ एक काफी बड़ी मशीन के पास खड़ा था, क्योंकि वो इस मशीन के जरिए इंसानों और डीमंस के बीच की दुनिया का दरवाजा खोलना चाहता था। इससे ये होगा कि डीमंस फिर से इंसानों की दुनिया में आ सकेंगे, पर इसके लिए कसीनो के मालिक को अभी और पैसों की जरूरत थी। Yusuke को ये ट्रेनिंग करते करते काफी दिन हो गई थी, जिस वजह से वो काफी थक गया था, पर फाइटर लड़का लगातार अपनी ट्रेनिंग कर रहा था। फिर एक दिन आखिर वो इसमें कामयाब हो ही जाता है, यानी उसकी ताकतें एक्टिवेट हो जाती है और वो लकड़ी से पत्थर को काट ही लेता है, जिस वजह से वो बहुत खुश था। उसे कामयाब होता देखकर Yusuke भी अपनी ट्रेनिंग पर ध्यान देने लगा था, दिल से मेहनत करता है और कुछ ही दिनों में अपनी ताकत को उंगली में इकट्ठा करके घंटों उस पर खड़ा होने के काबिल हो जाता है। अपनी ताकतें क्योंकि Yusuke इस्तेमाल करना जान गया था, इसलिए वो यहाँ ताकतों का धमाका करता है, जिसे दूर से ही Toguro देख लेता है। इसलिए वो Yusuke से लड़ाई करने के लिए उस तरफ जाने लगता है जहाँ Yusuke ट्रेनिंग कर रहा था, लेकिन उसके यहाँ आने के बारे में मास्टर जान गई थी, इसलिए वो Yusuke और फाइटर को यहाँ से भेज देती है। पर जाने से पहले उसने अपनी ताकतों की कुछ लहरें Yusuke को दे दी थी, जिनसे वो और ताकतवर बन जाता है। डीमन लड़के का भाई Yusuke की दोस्त को अगवा कर लेता है, जिससे Yusuke को गुस्सा आ गया, इसीलिए वो डीमन लड़के के भाई योकाई डीमन के पास गया। दोनों की लड़ाई होने लगी। पता चला कि Yusuke की दोस्त को इसने नहीं बल्कि बूढ़े छोटे Toguro ने अगवा किया है, डीमन लड़के के भाई का रूप लेकर, क्योंकि वो इन दोनों को लड़वाना चाहता था। इनकी लड़ाई देखकर कुरामा आकर दोनों को रोक देता है, फिर कहने लगा कि ये सब हमारे दुश्मनों की चाल है, वो हमें आपस में लड़वाना चाहते हैं, इसीलिए अब हम सबको मिलकर उनसे लड़ाई करनी चाहिए। तो इसीलिए अभी सारे लोग मिलकर अपने दुश्मनों से लड़ने गए, यानी कसीनो के मालिक के आइलैंड पर। यहाँ आकर इन्हें पता चला कि कसीनो का मालिक हमें अपने योकाई डीमन से लड़वाना चाहता है, जिस पर अमीर लोग शर्तें लगाएंगे और ऐसे कसीनो के मालिक को बहुत पैसा मिलेगा, क्योंकि वो कोई भी जुआ आज तक नहीं हारा था। आइलैंड पर आते ही डीमन लड़के का भाई सबसे पहले यहाँ से भागा ताकि अपनी बहन को ढूंढ सके। अब जब बाकी आगे बढ़े तो इनके सामने एक और योकाई डीमन आ जाता है, जिसके साथ कुरामा लड़ाई करने लगता है। अब यहाँ दो लड़ाइयाँ चल रही थी, एक तो यहाँ योकाई डीमन की कुरामा से, जबकि डीमन लड़की का भाई भी दूसरे डीमन से लड़ रहा था। ये दोनों लड़ाइयाँ अमीर लोग लाइव देख रही थी, क्योंकि इन्हीं लड़ाइयों पर उन्होंने शर्तें लगाई हुई। कुरामा जिस युकाई डीमन से लड़ रहा था वो अजीब तरह के हमले कुरामा पर करता है। लड़ाई में वो युकाई कुरामा पर भारी था क्योंकि इस वक्त वो इंसानी रूप में था, इसलिए अब यहाँ कुरामा को युकाई वाली शक्ल में आना पड़ता है, जिससे अब वो लड़ाई में आगे था, उस पर भारी पड़ता है और ऐसे कई बार उसे मारकर दूसरे युकाई को लड़ाई में हरा देता है। दूसरी लड़ाई में भी डीमन लड़की का भाई ही जीत जाता है, पर इसमें उसका हाथ जख्मी हो गया था। अब Yusuke की दोस्त को उसी जेल में बंद किया हुआ था जहाँ पर डीमन लड़की के, इसलिए दोनों की दोस्ती हो जाती है। दोनों लड़कियाँ गार्ड को चकमा देकर जेल से भागकर बाहर आ जाती हैं, जहाँ इन्हें फाइटर लड़का मिला। वो जैसे डीमन लड़की को देखता है तो उसे पसंद करने लगा था। अब इतनी ही देर में इन तीनों पर एक और युकाई डीमन हमला कर देता है, जिसे बचने के लिए ये भागने लगे, जहाँ इनका सामना बूढ़े Toguro से हो जाता है। इसलिए फाइटर लड़का उससे लड़ने लगा, पर वो फाइटर पर ही भारी पड़ने लगा था। अब Yusuke भी एक जगह पर पहुंचा जहाँ उसे जवान वाले Toguro से लड़ाई करनी। अब क्योंकि कसीनो के मालिक के पास शर्तों के पैसे आ गए थे, इसीलिए वो मशीन की एनर्जी को तैयार करवा लेता है ताकि एनर्जी से दरवाजा खुल जाए और डीमंस इंसानी दुनिया में आ जाए। और अब इधर Yusuke और Toguro की जबरदस्त लड़ाई छिड़ जाती है, पर यहाँ Toguro क्योंकि बहुत ताकतवर था इसलिए Yusuke पर भारी पड़ने लगता है। ये लड़ाई इतनी खतरनाक थी कि वो एरिया भी टूटने लगता है जहाँ सारे अमीर लोग बैठकर ये लड़ाई देख रहे थे। फाइटर की लड़ाई जब बूढ़े Toguro से हो रही थी तो फाइटर अपनी ताकतों से बूढ़े Toguro को काट देता है, लेकिन वो अपनी ताकतों से दोबारा खुद को ठीक कर लेता है। और अब कसीनो का मालिक एनर्जी की मदद से दरवाजा खोल ही देता है, जिससे डीमंस की दुनिया से बहुत सारे डीमंस इंसानी दुनिया में आने लगते हैं। ये देखकर आत्माओं का हेड काफी घबरा गया और वो उस दरवाजे पर एक काफी बड़ी शील्ड बना देता है ताकि डीमंस इंसानी दुनिया में ना आ सके, पर ये शील्ड ज्यादा देर तक नहीं रहने वाली। इसीलिए अब आत्माओं का हेड खुद कसीनो के मालिक के पास गया, उसे पूछता है कि बताओ तुम ये सब क्यों कर रहे हो, क्या चाहते हो आखिर? जिस पर कसीनो का मालिक कहता है कि मैं फिर से वही दुनिया देखना चाहता हूँ जहाँ पर इंसान और डीमंस एक साथ रहा करते थे। ये देख आत्माओं का हेड उसे समझाता है कि देखो ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि अगर डीमंस इंसानों की दुनिया में आ गई तो इंसान उन्हें कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, पूरी दुनिया तबाह हो जाएगी, इंसान भी मारे जाएंगे। लेकिन कसीनो का हेड उसकी एक नहीं सुनता, पर वो ये कह देता है कि अगर तुम्हारे लोग मेरे Toguro डीमन को हरा दें तो मैं अपनी एनर्जी वाली मशीन बंद करने के साथ साथ खुद को भी खत्म कर लूंगा। तो अब उसकी ये शर्त आत्माओं का हेड मान लेता है। इनके बीच एक वादा हो गया था। उधर वो सब Toguro से लड़ रहे थे, पर वो अकेला ही सब पर भारी पड़ रहा था, उन्हें वो मार रहा था। Yusuke भी अपने आत्मा गन से Toguro पर शूट करता है, जिससे दीवार टूटने के साथ Toguro काफी दूर जाके गिरा, पर इससे उसका कुछ भी नहीं हुआ। उल्टा वो अपनी ताकतें और बढ़ा लेता है और फिर से सबको मारने लगता है। इतनी ही देर में यहाँ लड़ती लड़ती फाइटर और बूढ़ा Toguro भी आ जाते हैं, जिसका मतलब कि अब यहाँ एक साथ दो दो Toguro थी। बूढ़ा Toguro यहाँ जवान Toguro की कहानी बताता है कि वो पहले इंसान ही था, लेकिन जब उसने युकाई डीमन की ताकतों को देखा तो वो भी डीमन बन गया। वो बताता है कि अब टोगोरो इतना ताकतवर है कि वो अपने सामने किसी को भी टिकने ही नहीं देता। ये सुनकर फाइटर लड़का अपनी ताकतों से टोगोरो से लड़ने लगा, पर इससे कोई फायदा नहीं हुआ। कुछ ही देर में टोगोरो उसे भी हरा देता है। सिर्फ यही नहीं बल्कि लड़ाई में उसने बूढ़े टोगोरो को भी मारकर दूर फेंक दिया था। Yusuke को गुस्सा आ गया, वो उठा और अब वो उस ताकत से टोगोरो पर हमला करता है जो उसे मास्टर ने दी, और ऐसे वो टोगोरो को कंट्रोल भी अब कर पा रहा था, यानी उस पर भारी पड़ रहा था। Yusuke उसे खूब मारता है, पर ये देखकर टोगोरो अपनी युकाई वाली शक्ल में आ गया था जो बहुत खतरनाक थी। इस रूप में आने के बाद वो सिर्फ अपनी उंगली से ही हमला करके सबको मार गिरा रहा था। फाइटर लड़के की हालत तो इतनी खराब थी कि वो मरने के मोड़ पर आ गया। ये देखकर Yusuke अपनी पूरी आत्मा गन से टोगोरो पर हमला कर देता है। हालांकि इस हमले को उसने रोकना भी चाहा, लेकिन ये हमला इतना ताकतवर था कि हमले को टोगोरो बर्दाश्त नहीं कर पाता, इसीलिए उसका युकाई वाला जिस्म काला पड़ने लगता है। देखते ही देखते वो पूरा जल गया, पूरा जिस्म काला पड़ गया और अगले ही पल उसके जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं और ऐसे टोगोरो का खेल खत्म हो जाता है। फाइटर की हालत देखकर डीमन लड़की उसके पास आई, अपनी ताकतों से वो उसे फिर से ठीक कर देती है। लड़ाई खत्म होने के बाद डीमन लड़की का भाई चाकू कुरामा को दे ही देता है, क्योंकि अब उसे इसकी कोई जरूरत नहीं थी। और इस तरह उन्होंने कसीनो के मालिक की बुरे युकाई डीमन को मारकर अच्छाई की जीत करवा दी थी। इसीलिए कसीनो का मालिक अपने वादे के मुताबिक उस मशीन को बंद कर देता है जिसकी एनर्जी से डीमंस की दुनिया का दरवाजा खुला था। साथ ही उसने खुद को गोली मारकर वादे के मुताबिक अपनी जान ले ली थी। सब नॉर्मल होने के बाद डीमन लड़की अपने भाई के पास आई और इस तरह दोनों बिछड़े हुए बहन भाई भी मिल जाते। अब टोगोरो की आत्मा क्योंकि बहुत बुरी थी और वो डीमन भी था, इसलिए उसकी आत्मा हेल यानी जहन्नुम की तरफ जा रही, जहाँ वो हमेशा के लिए अपने बुरे कामों के लिए तड़पने वाला, सजा पाने वाला था। जबकि टोगोरो का सर तो उसी आइलैंड पर पड़ा हुआ था जिसे एक परिंदा खाने लगता है। यानी यहाँ अच्छाई की जीत हुई और बुराई जिसे हमेशा से ही मिटना पड़ता है उसका भी खात्मा हो गया। और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ही ये सीजन भी इधर ही खत्म हो जाता है।